Hello friends, welcome in my YouTube channel मैं भी IAS पर। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं president के बारे में, राष्ट्रपति जी के बारे में, इनका चुनाव कैसे होता है, वह चुनाव से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट हैं जिनसे परीक्षाओं में प्रश्न बन सकते हैं उन सभी को देखेंगे। तो राष्ट्रपति का चुनाव होता कैसे है? तो राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचक मंडल के द्वारा होता है और इस चुनाव को कौन आ, इसको आयोजित करता है? तो भारतीय चुनाव आयोग द्वारा इसे क्या क्या करवाया जाता है, आयोजित करवाया जाता है। और जो इसका निर्वाचक मंडल होता है इसमें कौन कौन से लोग शामिल होते हैं? तो इसमें लोकसभा और राज्यसभा के जितने भी निर्वाचित सदस्य होते हैं वो क्या होते हैं, इसमें शामिल होते हैं। और तथा राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य क्या होते हैं, इस निर्वाचक मंडल का हिस्सा होते हैं। अब हम जानेंगे कि राष्ट्रपति जी से जितने भी इम्पोर्टेंट आर्टिकल हैं उनके बारे में। तो आर्टिकल 54 क्या कहता है, राष्ट्रपति का चुनाव, यानी कि राष्ट्रपति का चुनाव के बारे में किसमें चर्चा की गई है, आर्टिकल 54 में करी गई है। आर्टिकल 55 क्या बताता है, चुनाव की प्रक्रिया क्या होगी, राष्ट्रपति जी का चुनाव किस प्रक्रिया के माध्यम से होगा। और आर्टिकल छप्पन क्या कहता है, राष्ट्रपति के पद का कार्यकाल कितना होगा, यानी कि कितने समय तक वो अपने पद पर रहेंगे। और 57 क्या कहता है, पुनर्निर्वाचन हेतु पात्र पात्रता। जैसे कि अमेरिका वगैरह में क्या होता है, वहाँ पे राष्ट्रपति केवल दो ही बार बन सकते हैं, यानी कि दो दो समय के लिए बन सकते हैं। लेकिन भारत में ऐसा कुछ भी नहीं है, आप कितनी बार भी राष्ट्रपति बन सकते हैं। और इसकी चर्चा किसमें की गई है, आर्टिकल 57 में की गई है। आर्टिकल 58 क्या कहता है, राष्ट्रपति के रूप में चुनाव हेतु तो योग्यता। अब राष्ट्रपति अगर आपको बनना है तो क्या होता है, भारत के नागरिक हो, पैंतीस वर्ष की आयु पूरी हो, और क्या हो, दिवालिया या फिर पागल ना हो। तो इसकी प्रक्रिया कैसे होती है, तो सबसे पहले क्या होता है, हमको नामांकन करवाना पड़ता है, जहाँ पे उम्मीदवार के पास कितने होने चाहिए, पचास प्रस्तावक और पचास समर्थक हस्ताक्षरित सूची होनी चाहिए, मतलब हस्ताक्षर उन्होंने उसमें किए हों। और ये प्रस्तावक और समर्थक राज्य एवं राष्ट्रीय स्तर के निर्वाचक मंडल के सदस्यों में से कोई भी हो सकता है। पचास प्रस्तावक और समर्थकों की आवश्यकता से संबंधित नियम तब लागू किया गया जब चुनाव आयोग ने उन्नीस सौ चौहत्तर में देखा कि कई ऐसे उम्मीदवार जिनमें से कई जीतने की जिनकी संभावना भी क्या थी, बहुत कम थी, चुनाव लड़ने के लिए नामांकन दाखिल करवा रहे थे। तो पहले क्या था, पहले ये नहीं था कि पचास आवेदक और समर्थक होने चाहिए, लेकिन चुनाव आयोग क्या करता है, उन्नीस सौ चौहत्तर के बाद से ये नियम लागू कर देते हैं। क्योंकि ऐसे क्या होता है, सभी लोग नामांकन भर देते थे राष्ट्रपति के चुनाव के लिए, जो क्या होते थे उसके योग्य भी नहीं होते थे और जिनकी संभावना भी क्या होती थी, जीतने की बहुत कम होती थी। इसलिए चुनाव आयोग ने क्या किया, इस नियम को लागू किया। एक मतदाता एक से अधिक उम्मीदवारों के नामांकन का प्रस्ताव का समर्थन नहीं कर सकता है, यानी कि जैसे कि कोई व्यक्ति चुनाव लड़ रहा है, उसके पचास समर्थक हैं, तो वो जो अगर दूसरा कोई व्यक्ति लड़ रहा है तो उसमें क्या कर सकते हैं, उसका समर्थन नहीं कर सकते हैं, कि वो केवल एक ही का कर सकते हैं। प्रत्येक वोट का मूल्य क्या होगा, इसकी गणना कैसे की जाती है, हम ये जानेंगे। तो प्रत्येक सांसद या विधायक द्वारा डाले गए वोट की गणना एक वोट के रूप में नहीं की जाती है। राज्यसभा और लोकसभा के प्रत्येक सांसद के वोट का मूल्य कितना है, सात सौ है। जो राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य होते हैं उनका मूल्य कितना है, सात सौ है।
और विधायकों के वोट का मूल्य अलग अलग राज्यों की जनसंख्या पर निर्भर करता है। जैसे कि जिस राज्य की जनसंख्या ज़्यादा है तो वहाँ के जो विधायक होंगे उसका वो क्या होगा, वोट मूल्य ज़्यादा होगा। और ये कब किया गया था? ये चौरासीवें संविधान संशोधन 2001 के अनुसार वर्तमान में राज्यों की जनसंख्या वर्ष 1971 की गणना के आंकड़ों के आधार आधार पर है। यानी कि 1971 में क्या की गई थी, जनसंख्या की गणना की गई थी, उसी के अनुसार क्या है, विधायकों का वोट मूल्य निश्चित है अभी। और अब आगे अगर चेंज होगा तो कब चेंज होगा, 2026 के बाद चेंज होगा। प्रत्येक विधायक के वोट का मूल्य राज्य की विधानसभा में विधायकों की संख्या से विभाजित करके प्राप्त भागफल को 1000 से विभाजित करके निर्धारित किया जाता है। यानी कि सबसे पहले क्या होना चाहिए, विधायक के वोट का मूल्य विधानसभा के विधायक, जैसे कि आपकी विधानसभा में, जैसे कि यूपी की विधानसभा में कितने हैं, मान लिया कि 401 सदस्य हैं, तो क्या करेंगे, उदाहरण के लिए उत्तर प्रदेश में प्रत्येक विधायक के लिए सबसे अधिक वोट मूल्य है, जैसे कि 208। महाराष्ट्र में एक विधायक का कितना है, 175 है। अरुणाचल प्रदेश में कितना है, 8 है, क्योंकि क्या है, यूपी की जनसंख्या भी सबसे ज़्यादा है। जीत सुनिश्चित करने के लिए क्या आवश्यक होता है, तो एक मनोनीत उम्मीदवार साधारण बहुमत के आधार पर जीत हासिल नहीं कर सकता है, बल्कि वोटों को एक विशिष्ट कोटे को हासिल करने की प्रणाली के माध्यम से ही क्या कर सकते हैं, जीत सुनिश्चित कर सकते हैं। मतगणना के दौरान चुनाव आयोग द्वारा मतपत्रों के माध्यम से निर्वाचक मंडल द्वारा डाले गए सभी वैध मतों का योग किया जाता है और जीत के लिए उम्मीदवार को कम से कम कितना वोट मिलना चाहिए, फिफ्टी परसेंट प्लस वन, यानी कि फिफ्टी परसेंट से एक ज़्यादा हो तो वो क्या होगा, चुनाव जीत सकता है। आम चुनावों में विपरीत यहाँ मतदाता एक पार्टी के उम्मीदवार के लिए वोट करते हैं तथा निर्वाचक मंडल के मतदाता मतपत्र पर उम्मीदवारों के नाम की वरीयता क्रम में लिखते हैं। इसमें कैसे वोट की जाती है, जैसे कि पांच कैंडिडेट खड़े हुए हैं तो क्या है, वरीयता क्रम कि आप सबसे पहले किसको वोट दे रहे हैं, उस क्रम के आधार पर क्या की जाती है, वोटों की गणना की जाती है कि आपने सबसे पहले किस व्यक्ति को वोट करा है। राष्ट्रपति का चुनाव अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के अनुसार एकल संक्रमणी मत पद्धति के आधार पर होता है। ये क्या है, ये क्वेश्चन पूछते हैं एग्जाम में कि राष्ट्रपति का चुनाव किस प्रणाली के माध्यम से होता है, तो कैसे कैसे होता है, एकल संक्रमणी मत पद्धति द्वारा होता है, गुप्तदान मतदान प्रक्रिया के द्वारा। अनुच्छेद इकसठ में क्या बात करी गई है, अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति और उसके कार्यकाल की समाप्ति से पहले संविधान का उल्लंघन के आधार पर क्या है, उसे पद से हटाया जा सकता है, यानी उस पर क्या है, महाभियोग लगा के उसको पद से हटाया जा सकता है अगर वो क्या करता है, संविधान का उल्लंघन करता है, संविधान द्वारा बनाए गए नियमों का उल्लंघन करता है। हालांकि भारतीय संविधान में संविधान का उल्लंघन वाक्यांश के अर्थ को क्या किया गया, परिभाषित नहीं किया गया है। राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया संसद के किसी भी सदन में शुरू की जा सकती है, लोकसभा में या राज्यसभा में किसी भी सदन में क्या कर सकते हैं, हम उस प्रक्रिया को प्रारंभ कर सकते हैं।
राष्ट्रपति के विरुद्ध प्रस्ताव पर सदन में कम से कम कितने, एक चौथाई एक चौथाई सदस्यों के क्या हो, उस पर साइन होने चाहिए। राष्ट्रपति पर महाभियोग का प्रस्ताव मूल सदन में विशेष बहुमत विशेष बहुमत यानी कि दो तिहाई बहुमत से क्या होना चाहिए, पारित होना चाहिए। इसके बाद प्रस्ताव को दूसरे सदन में विचार हेतु हेतु भेजा जाता है। दूसरा सदन एक निरीक्षक के रूप में कार्य करता है। राष्ट्रपति पर लगाए गए आरोपों की जांच के लिए क्या करते हैं, एक प्रवर समिति का गठन करते हैं। प्रक्रिया के दौरान राष्ट्रपति को अधिकृत वकील के माध्यम से अपना बचाव रखने का भी क्या देते हैं, अधिकार देते हैं। वह अपना बचाव करने के लिए विकल्प चुन सकते हैं। अब हम देखेंगे कि राष्ट्रपति से संबंधित प्रीवियस ईयर में कैसा प्रश्न पूछा गया है। तो इसमें प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति के चुनाव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये कब पूछा गया था? ये यूपीएससी प्री में पूछा गया था क्वेश्चन 2018 में। इसमें क्या है, पहला ऑप्शन, प्रत्येक विधायक के वोट का मूल्य अलग-अलग राज्यों में भिन्न भिन्न होता है। लोकसभा सांसदों के वोटों का मूल्य राज्यसभा के सांसदों के वोटों के मूल्य से क्या होता है, अधिक होता है। तो आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो हमने अभी देखा कि प्रत्येक राज्य के विधायकों का क्या होता है, वोट मूल्य अलग-अलग होता है, परंतु लोकसभा और राज्यसभा के लिए क्या किया गया, एक निश्चित वोट मूल्य किया गया, निर्धारित किया गया, जो क्या है 700 है। तो इस लिहाज से हमारा ऑप्शन वन सही होगा और दूसरा वाला क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। दोस्तों आपको क्या वीडियो कैसा लगा हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.